नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल कीज टू सक्सेस में। आज का हमारा टॉपिक है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ठीक है। इस, इसके पहले हमने cyber security, e commerce, e governance के ऊपर वीडियो डाल चुके हैं, ठीक है, और काफ़ी रिसर्च के साथ डाले गए हैं। अगर आपने अभी तक उन वीडियोस को नहीं देखा है तो एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। इसके अलावा M P G K, computer, Lucent, Lucent G K, ठीक है, और कुछ ट्रिक्स भी डाली है, तो ट्रिक्स अगर आपको देखनी है तो ट्रिक्स की भी प्लेलिस्ट बनी हुई है, एक बार जा कर के चेक कर लीजिएगा। तो आइए बिना देर किए आज का वीडियो शुरू करते हैं। इस वीडियो में हम टॉप टेन क्वेश्चन ही देखेंगे, जिससे कि वीडियो बड़ा ना हो, ठीक है। आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं, what is A I, artificial intelligence क्या है। ऑप्शन देख लेते हैं। कंप्यूटर विज्ञान की एक शाखा जिसके अंतर्गत कंप्यूटर को मनुष्य की भांति व्यवहार करने योग्य बनाया जाता है। सेकेंड ऑप्शन है, यह मशीन की ऐसी क्षमता है जिसमें वह बुद्धिमान मानव की तरह व्यवहार करती है। तीसरा है कि इसका उद्देश्य बुद्धिमान मशीनें बनाना है। चौथा है, इससे सामान्य सॉफ्टवेयर हार्डवेयर के अलावा एआई का प्रयोग किया जाता है। तो क्या हो जाएगा, ये ऑल हो जाएंगे, ठीक है। सेकंड, किसी वस्तु को बौद्धिक कब कहा जाता है, उसमें कौन-कौन सी ऐसी विशेषताएं होनी चाहिए। तो देख लेते हैं ऑप्शन से। स्मृति क्षमता होनी चाहिए, निर्णय लेने की क्षमता, विश्लेषण करने की क्षमता, नए विचारों को उत्पन्न करने की क्षमता, उपर्युक्त सभी। तो क्या हो जाएगा, ये सभी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, सर्वप्रथम 1935 में एब्स्ट्रैक्ट कंप्यूटरिंग मशीन के बारे में किसने बताया था? किसने बताया था, देख लेते हैं option. Alan Turing, Alan Bosch, Alan Ricardo, Alan Just. क्या हो जाएगा, एलन ट्यूरिंग, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है ट्यूरिंग के तथ्यों को और विचारों के आधार पर 1950 के दशक में किसने बताया कि कंप्यूटर भी सोच सकते हैं? Herbert Simon, Herbert Spencer, Herbert Jacob, Herbert Newkill. किसने बताया था? हर्बर्ट साइमन ने। नेक्स्ट देखते हैं इसके बाद, कृत्रिम बुद्धिमत्ता पर पहला सफल प्रोग्राम 1951 में, 1951 में किसने लिखा था? ऑप्शन देखते हैं हमारे, Christopher Strachey, Chris Jordan, Chris Benoit, Chris Jericho. क्या हो जाएगा, क्रिस्टोफर स्ट्रेची ने। नेक्स्ट है, कृत्रिम बुद्धिमत्ता का पिता किसे कहा जाता है? फादर ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस किसे कहा था? John McCarthy, Alan Turing, John Backus, Douglas Engelbart. कौन किसे कहते हैं? जॉन मैकार्थी को। नेक्स्ट देखते हैं, लिस्प प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का आविष्कार किसने किया था? तो ऑप्शन देखते हैं, John McCarthy, Alan Turing, Dennis Ritchie, Lady Augusta. तो क्या हो जाएगा, जॉन मैकार्थी हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, कृत्रिम बुद्धिमत्ता को the science and engineering of making intelligent machine के रूप में किसने परिभाषित किया था? ऑप्शन देखते हैं, John McCarthy, John Sullivan, John Marshall, Johnny Depp. क्या हो जाएगा, जॉन मैकार्थी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, डेंड्रल प्रोजेक्ट किस पर आधारित है? एआई पर, रोबोटिक्स पर, मशीन लर्निंग पर, आईओटी पर। तो किस पे आधारित है ये? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर। नेक्स्ट है, फिफ्थ जनरेशन योजना किस देश से संबंधित है? जापान, अमेरिका, क्रोएशिया, उरुग्वे। तो क्या हो जाएगा? जापान। तो दोस्तों आज का वीडियो हम यहीं समाप्त करते हैं। टॉप टेन क्वेश्चन में आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। ये प्रैक्टिस सेट मान के चलिए इसे कि प्रैक्टिस सेट है और यहाँ से क्वेश्चन आने की संभावना बहुत ज़्यादा है, ठीक है। Thank you so much for watching.